Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter EveryDay. My dear friends, जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग सीटेट का प्रीवियस ईयर सॉल्व कर रहे थे, तो ये जो आठ पेप आठ दिसंबर 2019 को पेपर हुआ था सीटेट का प्राइमरी लेवल का, कक्षा एक से पाँच तक का, उसके हमने तीस क्वेश्चंस यानी कि बाल विकास एवं शिक्षण विधि जो साइकोलॉजी के क्वेश्चंस होते हैं तीस, वो हमने सॉल्व कर लिया था। आज हम सॉल्व करेंगे पर्यावरण अध्ययन। डियर फ्रेंड्स, देखिए आप लोगों के लिए मैंने ये पीडीएफ, जैसे हमारे पास पीडीएफ थी तो मैंने उसकी फ़ोटो कॉपी निकलवा ली है, ठीक है। इससे थोड़ा समझाते हुए अच्छे तरीके से बन जाएगा, उस पर मुझे समझाने में अच्छा नहीं लग रहा था इस स्क्रीन रिकॉर्डर से, तो मैंने जो है कॉपी निकलवा ली है उसकी। तो देखिए, चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। आठ दिसंबर 2019 का पेपर है ये जो हुआ था। देखिए चलिए शुरू करते हैं इसको। पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, कोई व्यक्ति 29 नवंबर 2019 को एक एक्सप्रेस ट्रेन में सूरत यानी कि गुजरात से नागरकोइल केरल जाने के लिए बैठा। कब बैठा वो? 29 नवंबर 2019 को, ठीक है। यह ट्रेन सूरत से उन्नीस बज के पैंतालीस मिनट पर चलती है और 1 दिसंबर 2019 को ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पर नागरकोइल पहुंचती है। अगर सूरत से नागरकोइल के बीच ट्रेन की जो ट्रेन मार्ग की जो दूरी है वो 2120 किलोमीटर है, तो इस यात्रा में ट्रेन की जो औसत चाल थी वो क्या है? तो औसत चाल निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, औसत चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। तो हमको दूरी पता होनी चाहिए, दूरी हमारे सामने दी हुई है, दूरी कितनी दी हुई है? दूरी है 2120 किलोमीटर, ठीक है। भाई हमें हमें औसत चाल निकालनी है, क्या निकालना है? औसत चाल। देखिए इसको सॉल्व करते हैं, हमको निकालना है औसत चाल। हमको पता है कि औसत चाल बराबर फॉर्मूला होता है दूरी बटे समय, दूरी बटे समय, ठीक है। क्वेश्चन में दूरी तो दी हुई है, दूरी कितनी दी हुई है? दूरी दी हुई है 2120 किलोमीटर, ठीक है। हमारे सामने अगर समय होता तो हम क्वेश्चन लगा सकते थे। समय हमको निकालना है। देखिए पहली बात तो कितना, कब चली ट्रेन? आ, ट्रेन चली है 29 नवंबर 2019 को, कितने बजे? 19:45 पर, ठीक है। ट्रेन के, अब यहाँ पे हम लिख लेंगे, ट्रेन के चलने की तिथि लिख लेंगे, ठीक है। क्या लिखेंगे? ट्रेन के चलने की तिथि एवं समय। ट्रेन के चलने की तिथि एवं समय कितना है? 29 नवंबर 1945 है ना। और ट्रेन के पहुंचने का समय क्या है? ट्रेन के पहुंचने की तिथि एवं समय कितना है? ट्रेन पहुंचती है 1 दिसंबर को। कब पहुंचती है? 1 दिसंबर ग्यारह पैंतालीस पे, ठीक है। तो ये जो समय है हमारा, ठीक है, 29 नवंबर सात पैंतालीस, उन्नीस पैंतालीस, ठीक है, बारह सात उन्नीस, तो सात बजे हुआ। सात पैंतालीस से लेकर के एक दिसंबर ग्यारह पैंतालीस तक, इन दोनों के बीच का समय हुआ हमारे पास चालीस घंटा। कुल समय, कुल समय हुआ चालीस घंटा, ठीक है। तो समय हमने निकाल लिया। अब देखिए हमको यहाँ पे ज़रूरत किसकी थी, ये देखिए ऐसे फॉर्मेट ऐसे लिखा है हमने, ठीक है। ट्रेन के चलने की तिथि समय इतना था और ट्रेन के पहुँचने का समय ये है एक दिसंबर को, तो कुल समय जो इसके इसके बीच का आया वो है चालीस घंटा। अब हमें समय भी मिल गया है, समय मिल गया है, ठीक है। जब समय मिल गया है तो सीधे वैल्यू पुट कर देंगे। दूरी कितनी है 2120 और समय कितना है 40, तो जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा। चार से इसको काट दो, चार पंचे बीस, बचा एक, तो चार तिया बारह, ठीक है। तो आया हमारा आंसर कितना आया, तिरपन किलोमीटर प्रति घंटा। ये ऑप्शन है क्या इसमें? हाँ है, देखिए तिरपन किलोमीटर प्रति घंटा, ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ये उसका पूरा ये हमने सॉल्व करके दिखा दिया, ठीक है। तो ये सब हम स्क्रीन रिकॉर्डर में नहीं कर पा रहे थे, इसलिए मैंने पीडीएफ निकलवाई, पैसा खर्च किया और फोटोकॉपी निकलवाई है, ठीक है। तो पहले का आंसर हो गया तिरपन किलोमीटर पर आवर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इधर इस साइड में इंग्लिश लिखी हुई है और इधर हिंदी है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त वेट लिफ्टर है? कौन है जो अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त वेट लिफ्टर है? तो ये तो आपको जहां तक पता ही होगा, कर्णम मल्लेश्वरी। कौन है? कर्णम मल्लेश्वरी, ठीक है। और ये आंध्र प्रदेश की रहने वाली है। कहाँ रहती है? आंध्र प्रदेश रहती है, ठीक है। जब ये 12 साल की थी तभी से वजन उठाने का अभ्यास ही करने लगी थी, ठीक है। और प्रेजेंट टाइम में ये एक बार में लगभग 130 किलोग्राम, 130 किलो एक कुंटल तीस किलो तक वजन उठाने में सक्षम है। ठीक है, तो आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है 63 नंबर क्वेश्चन है, नीचे दिया गया कौन सा एक समूह जड़ों का है? कौन सा एक जो समूह है वो जड़ों का है? तो यहाँ पे देखिए, चुकंदर आलू अदरक, चुकंदर आलू अदरक, गाजर हल्दी अदरक, शकरकंदी मूली हल्दी, या फिर गाजर चुकंदर मूली। तो यहाँ पे गाजर, चुकंदर और मूली, ये जो है एक ये जड़ों का ग्रुप है, समूह है। ठीक है, बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ नहीं है, अच्छा हाँ सामने है। तो रेगिस्तानी ओक नाम का एक पेड़ है, रेगिस्तानी ओक नाम का एक पेड़ है जो पाया जाता है, कहाँ पाया जाता है ये पेड़? आबू धाबी में, ऑस्ट्रेलिया में, राजस्थान के रेगिस्तानों में, या फिर संयुक्त अरब अमीरात के रेगिस्तानों में। तो ये जो रेगिस्तानी ओक होता है ये हमारा ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? ऑस्ट्रेलिया में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है नीपेंथिस, जिसको हिंदी में घटपर्णी कहते हैं, निपेंथिस वह पौधा है जो शिकार करता है। ठीक है, के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार करना है हमको। यह पौधा ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत में मेघालय में पाया जाता है। इसका आकार घड़े जैसा होता है और इसका मुंह एक पत्ती से ढका होता है। यह केवल छोटे कीड़े मकोड़ों को फंसाकर उनका शिकार कर सकता है। यह छोटे कीड़े मकोड़ों को खींचने के लिए मोहक आवाज़ निकालता है जो इसमें फंस जाते हैं और बाहर नहीं निकल पाते हैं। My dear friends, देखिए यहाँ पे बात ये सही है कि ये जो पौधा है वो ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत में मेघालय में पाया जाता है। ये पॉइंट इसका सही है। और ये भी बात सही है कि जो इसका आकार होता है, इसका आकार घड़े जैसा होता है और इसका मुंह एक पत्ती से ढका होता है। ठीक है, तो यहाँ पे ए और बी दो ऑप्शन इसके सही हैं, केवल ए और बी सही है। इसमें जो लिखा है कि ये आवाज़ निकालता है, आवाज़ नहीं, ये एक अपने अंदर से एक गंध छोड़ता है, जिसको एक खुशबू छोड़ता है, जिसको जो है बाकी जानवर उसकी स्मेल से इसकी तरफ खींचे चले आते हैं और इसके अंदर गिर जाते हैं। और घड़े जैसा होता है, अंदर गिर जाते हैं तो फिर ये ऊपर से अपना ढक्कन बंद कर लेता है और फिर जब तक वो खा नहीं जाता पूरी तरीके से तब तक उन ढक्कन नहीं खोलता है। तो ये निपेंथिस है, जिसको हिंदी में घटपर्णी, घटपर्णी भी लिख करके आ सकता है। ठीक है, तो ये बहुत आता है। अभी मैंने जो पर्यावरण अध्ययन की जो क्लास करवाई थी ईवीएस की, उसमें मैंने बताया था इसके बारे में। चलिए बढ़ते हैं आगे।
भारत की आज़ादी से पहले महात्मा गांधी ने जिस दांडी के समुद्र तट तक अपनी प्रसिद्ध यात्रा की थी वह भारत के नीचे दिए गए किस राज्य में स्थित है? तो वह जो है वह हमारा किसमें है? आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र या फिर गुजरात। तो वो गुजरात में है, ठीक है। और ये जो यात्रा आरंभ हुई थी 12 मार्च 1930 को हुई थी, ठीक है, जिसमें इन्होंने अपने 78 सहयोगियों के साथ दांडी की ओर अपनी यात्रा प्रारंभ की थी। गुजरात है, कौन है? गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने, उच्च ज्वर यानी तेज बुखार के साथ कपकपी जिसका उपचार सिकोना पेड़ की छाल से किया जा सकता है वह क्या है? मियादी बुखार है, मलेरिया है, चिकनगुनिया है या फिर डेंगू है? तो वो हमारा मलेरिया है। क्या है? मलेरिया, ठीक है। मलेरिया क्या है? एक प्रोटोजोआ जिसको हम प्लाज्मोडियम भी कहते हैं, जो कि एक संक्रामक बीमारी है और इसमें जो है तेज बुखार के साथ साथ कंपकपी भी आने लगती है, ठीक है। और मलेरिया के उपचार के लिए सिनकोना की छाल का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और इसके छाल से मलेरिया की दवाई कुनीन भी बनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन बहुत अच्छा है और डीपली पढ़ेंगे, बहुत ईजी से समझ में आ जाएगा। किसी डॉक्टर का घर एक्स पर स्थित है, मान लीजिए कोई डॉक्टर है उसका घर एक्स पर स्थित है तो और उसका अस्पताल वाई पर स्थित है। डॉक्टर के घर से अस्पताल जाने के लिए कोई सीधी सड़क नहीं है, अतः डॉक्टर पहले ए पर जाते हैं जो एक्स के ठीक पूर्व में 600 मीटर की दूरी पर है। फिर वह बी पर जाते हैं जो ए के ठीक दक्षिण में 450 मीटर की दूरी पर है। फिर वह सी पर जाते हैं जो बी के ठीक पश्चिम में 120 मीटर की दूरी पर है और अंत में वह वाई पर अपने अस्पताल पहुंच जाते हैं जो सी के ठीक उत्तर में 90 किलोमीटर की दूरी पर है। तो अब इसका जो अस्पताल के सापेक्ष डॉक्टर के घर की सही दिशा क्या है? अब दिशा निकालने के लिए हमको ये भी तो पता होनी चाहिए कि जब हम ए, कि दिशा कौन सी किधर होती है। देखिए हम यहाँ पे बना देते हैं, चलिए ये जैसे ऐसे ये चार दिशाएं होती हैं, ठीक है। ये उत्तर होता है, ओके, ये दक्षिण होता है, ठीक है, ये पूरब होता है और ये पश्चिम होता है। इतनी बात समझ में आई। अब देखिए, अब एक ऐसे निकालेंगे और ऐसे निकालेंगे। अगर आपको ये आता है अच्छी तरीके से तभी आप इसका आंसर ठीक दे सकते हैं, अदरवाइज गलत कर देंगे। इसको समझिए। तो यहाँ पे उत्तर है, यहाँ पूर्व है, ये उत्तर पूर्व हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उत्तर पूर्व, ठीक है। ये पूर्व है, ये दक्षिण है, ये दक्षिण पूर्व हो जाएगा। क्या हो जाएगा? दक्षिण पूर्व। ये बहुत जरूरी है ना आपको। ये दस दक्षिण पश्चिम हो जाएगा, दक्षिण पश्चिम हो गया। और ये, ये क्या हो जाएगा? उत्तर पश्चिम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उत्तर पश्चिम, ठीक है। ये ग्राफ अब आगे आपको कैसे बनाते हैं, अब चलिए अब देखते हैं। अब डॉक्टर का घर देखिए, ढूंढते हैं कहाँ पे है। किसी डॉक्टर का घर एक्स, एक्स पर स्थित है, मानिए ये डॉक्टर का घर है, यहाँ पे ये एक्स है, यहाँ पे डॉक्टर का घर है ये, ठीक है। अब कह रहा है कि एक्स पर स्थित है और उसका अस्पताल वाई पर स्थित है। डॉक्टर के घर से अस्पताल जाने के लिए पहले डॉक्टर ए पर जाते हैं, पहले डॉक्टर ए पर जाते हैं जो एक्स के ठीक पूरब में 600 मीटर की दूरी पर है। पूरब किधर है? पूरब हम चलेंगे तो इधर चलेंगे ऐसे, ठीक है। तो एक्स से 600 मीटर की दूरी पर है, ऐसे चले हम, पूरब की साइड में चल रहे हैं, ठीक है। ए पर जाते हैं, कहाँ? ए पर। डॉक्टर पहले ए पर जाते हैं, ए पर चले गए, जो एक्स के ठीक पूरब में 600 मीटर की दूरी है, इसके बीच की दूरी कितनी है? 600 मीटर, ठीक है। फिर वह बी पर जाते हैं जो ए के ठीक दक्षिण में है। अब भाई इससे दक्षिण में चलेंगे तो इधर नीचे आएंगे, दक्षिण या नीचे है ना इधर, तो इधर नीचे आएंगे। चलिए नीचे आते हैं, ठीक दक्षिण में 450 मीटर की दूरी है, ऐसे नीचे आ गए, दूरी कितनी है? 450 मीटर, ठीक है। ये बी है, ओके। बी पर जाते हैं जो ए के ठीक दक्षिण में 450 मीटर की दूरी पर है। इतनी बात निपट गई, यहाँ तक हो गया। फिर वह सी पर जाते हैं जो बी के ठीक पश्चिम में, कहाँ है? बी के ठीक पश्चिम में। भाई पश्चिम में चलेंगे तो किधर चलेंगे? इधर चलेंगे। चलिए अब जो है हम इधर चलेंगे, ये हम इधर चले गए, सी पर जाते हैं, ये हमारा सी हो जाएगा, जिसकी दूरी 120 किलोमीटर है। कितनी है? 120 मीटर, सॉरी 120 मीटर है, ठीक। ये हम सी पर आ गए, ओके, 120 मीटर। और अंत में वह वाई पर अपने अस्पताल पहुंचते हैं जो सी के ठीक उत्तर में, सी के ठीक उत्तर में, उत्तर किधर है भाई? उत्तर ऊपर की तरफ है, उत्तर ऊपर की तरफ है, है ना। उत्तर ये इधर है ना, देखिए उत्तर चलने के लिए हम इधर चलेंगे, यहाँ पे आ गए हम। सी के ठीक उत्तर में नब्बे, नाइन्टी मीटर की दूरी है यहाँ से, 90 मीटर, ठीक है। वाई यहाँ पे उनका अस्पताल है, यहाँ पे उनका अस्पताल है डॉक्टर का, ठीक है, हॉस्पिटल है। तो ये है, ऐसे चलना है। अब पूछ रहा है कि अस्पताल के सापेक्ष डॉक्टर के घर की सही दिशा, यहाँ अस्पताल है, यहाँ घर है, यहाँ अस्पताल है, यहाँ घर है, तो क्या हो जाएगा, कौन सी दूरी हो जाएगी? देखिए कि यहाँ पे, यहाँ पे आपको क्या लग रहा है, ये देखिए, ये सेम लग रहा है आपको, ये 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 है ना, ये और ये सेम लग रहा है ना। तो यहाँ पे उत्तर पश्चिम आ जाएगा, यानी कि इसके घर की जो दूरी है वो उत्तर पश्चिम आ जाएगी, ठीक है, राइट, उत्तर पश्चिम, ये ऑप्शन इसका सही है। समझ में आया हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए, इतना समझ में आ गया। चेराव नाच कहाँ के लोग करते हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेराव जो है कहाँ के लोग करते हैं? तो चेराव जो है वो मिजोरम के लोग करते हैं। ओके, तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य कौन से हैं? तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य आन, तो इसके देखिए आंध्र प्रदेश, केरल और कर्नाटक, ये जो है तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है एनसीएफ 2005, बड़ा क्वेश्चन है। एनसीएफ 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से क्या प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन शिक्षण का उद्देश्य नहीं होना चाहिए? कौन सा नहीं होना चाहिए? देखिए, तो विशेषता प्राकृतिक पर्यावरण के प्रति बच्चे की जिज्ञासा एवं सृजनात्मकता को बढ़ावा देना है कि नहीं देना है? अवलोकन, वर्गीकरण और उत्कर्ष निष्कर्ष निकालने आदि प्रक्रियाओं के माध्यम से बुनियादी संज्ञानात्मक और गत्यात्मक कौशल प्राप्त करने के लिए खोजबीन से जुड़ी और हाथों से करने वाली कार्यों में बच्चों को संलग्न करना है। प्राकृतिक, सांस्कृतिक व सामाजिक पर्यावरण के बीच संबंधों को पहचानने व समझने में बच्चों को प्रशिक्षित करना है। पर्यावरण समझ के द्वारा बच्चों में सटीक संख्यात्मक कौशलों का विकास करना है। तो इसमें से हमको क्या नहीं करना है ये ढूंढना है हमको। तो यहाँ पे देखिए बाकी सब तो ठीक है, लेकिन ये जो बात कह रहा है सटीक वाली, ये गलत है, नहीं पूछ रहा है तो ये नहीं होना चाहिए, ठीक है, ये ऑप्शन इसमें गलत है। नेक्स्ट है, पर्यावरण अध्ययन कक्षाओं में तीन से पाँच के लिए एक विषय क्षेत्र है जो संकलित करता है विज्ञान की अवधारणाओं और मुद्दों को, पर्यावरण शिक्षा, सामाजिक अध्ययन और विज्ञान की अवधारणाओं और मुद्दों को, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान की अवधारणाओं और मुद्दों को, या फिर पर्यावरणीय शिक्षा और विज्ञान की अवधारणाओं और मुद्दों को। तो देखिए कक्षा तीन से पाँच के लिए जो विषय क्षेत्र है वो हमारा पर्यावरण शिक्षा, सामाजिक अध्ययन और विज्ञान की अवधारणाओं और मुद्दों को संकलित करता है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। थर्टी सेवेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, क्या कहता है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन के संदर्भ में सही है? कौन सा ऑप्शन इसमें से सही है? पर्यावरण अध्ययन एक विषय है जो फर्स्ट से फिफ्थ तक की कक्षा में पढ़ाया जाता है, या फिर कक्षा एक से दो की कक्षाओं के लिए भाषा और गणित के माध्यम से पर्यावरण अध्ययन पढ़ाया जाता है, दो, तीन, चार की कक्षाओं के लिए पर्यावरण अध्ययन से जुड़े मुद्दों को भाषा और गणित के माध्यम से पढ़ाया जाता है, या फिर एक से दो तक की कक्षाओं के लिए पर्यावरण अध्ययन से जुड़े मुद्दे विज्ञान और सामाजिक विज्ञान के द्वारा पढ़ाए जाते हैं। देखिए क्वेश्चन ऐसे बड़े बड़े आएंगे, तो अगर आपने अच्छे तरीके से प्रीवियस ईयर नहीं पढ़े होंगे तो आप बहुत जो है उसमें टाइम लेंगे और शायद पेपर भी ज़्यादा से ज़्यादा गलत करेंगे, क्योंकि क्वेश्चंस को समझने के लिए उसका कॉन्सेप्ट समझना जरूरी है कि पहले अगर आप इस प्रकार के क्वेश्चंस को समझे होंगे अच्छे तरीके से, आपकी हैबिट बनी होगी, तो आप पेपर बहुत अच्छे से दे सकेंगे। अगर आप सिर्फ कंटेंट पढ़ते रह गए, कंटेंट पढ़ते रह गए तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी। इसलिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को सॉल्व करना बहुत ज़रूरी है। चलिए, तो यहाँ पे जो ऑप्शन है इसका वो ये है कि कक्षा एक से दो की कक्षाओं के लिए, कक्षा एक से दो की कक्षाओं के लिए भाषा और सॉरी क्या, चलिए डिस्टर्ब हो जाते हैं। कक्षा एक, कक्षा एक से दो की कक्षाओं के लिए भाषा और गणित के माध्यम से पर्यावरण अध्ययन पढ़ाया जाता है। ठीक है, भाषा और गणित के माध्यम से। ठीक है, तो ये ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। बच्चों को पर्यावरण अध्ययन को सीखने के लिए खोजने के द्वारा पर्याप्त समय दिया जाता है। यह इंगित करता है कि पर्यावरण अध्ययन याद करके सीखा जाता है, पर्यावरण अध्ययन सूचनाओं के द्वारा सीखा जाता है, पर्यावरण अध्ययन बाल केंद्रित है या पर्यावरण अध्ययन शिक्षक केंद्रित है। My dear friends, मैं आपको बता दूं जो पर्यावरण अध्ययन है वो हमारा बाल केंद्रित है। ठीक है, जिससे जो है बच्चों को स्वयं खोज कर पता करने के अवसर मिले और वे रटने की प्रवृत्ति से बचें, रटे नहीं। ठीक है, अतः हम कह सकते हैं कि परिभाषाओं और एक्सप्लेनेशंस आदि को स्थान नहीं दिया गया है और मात्र जानकारी देने की अपेक्षा नहीं है। वास्तविक चुनौती है कि बच्चों को पर्याप्त मौके दिए जाए कि वे अपने विचार प्रकट करें, उत्सुक बने, करके देखें, सीखें, प्रश्न पूछें और उनका प्रयोग करें, इसलिए वो बाल केंद्रित है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम के सुझावित प्रकरणों का उपकरण है? सुझावित प्रकरणों का उपकरण है परिवार और मित्र, भोजन, जानवर, हम चीज़ें कैसे बनाते हैं। देखिए my dear friends, यहाँ पे जो जानवर है यह पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम के सुझावित उपकरणों का उपकरण है, जिसे हम इंग्लिश में उपप्रकरण, उप, उपप्रकरण का मतलब जो है क्या कहते हैं उसे, सब थीम। जैसे आपसी संबंध, काम और खेल, जानवर और पौधे, ये चार परिवार एवं मित्र की उप थीम है। जबकि भोजन, पानी, आवास, परिवार और एवं मित्र, हम चीज़ें कैसे बनाते हैं, ये सब पर्यावरण अध्ययन की थीम है। तो यहाँ पे जानवर इसका राइट आंसर हो जाएगा।
देखिए 76 नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के लिए वांछनीय गतिविधि है? विभिन्न कक्षाओं के बहुसांस्कृतिक क्षेत्रों को संबोधित करना, पर्यावरण अध्ययन की अवधारणाओं से संबंधित महत्वपूर्ण सूचनाओं को बच्चों को देने के लिए प्रेरित करना, पर्यावरण अध्ययन के छह प्रकरणों का रेखीय आयोजन करना, या फिर केवल पाठ्यपुस्तकों पर आश्रित रहना। सो, देखिए यहाँ पे विभिन्न कक्षाओं के बहुसांस्कृतिक क्षेत्रों को संबोधित करना, यह जो है पर्यावरण अध्ययन के लिए शिक्षक के लिए वांछनीय गतिविधि है। ठीक है, विभिन्न कक्षाओं के बहुसांस्कृतिक क्षेत्रों को संबोधित करना पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के लिए वांछनीय गतिविधि है। ठीक है, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के द्वारा ज्ञान की रचना में महत्वपूर्ण है? बच्चों का सक्रिय भाग लेना, ठीक है, बच्चों के समुदाय के सदस्य, ये भी सही है। पर्यावरण अध्ययन की पाठ्यपुस्तकें, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्यपुस्तकें में दिए गए व्याख्या और परिभाषा। देखिए व्याख्या और परिभाषा नहीं, यहाँ पे पर्यावरण बच्चों का सक्रिय मतलब एक्टिव होकर के उसमें भाग लेना हो गया, और कम्युनिटी मेंबर्स हो गए चिल्ड्रन के, टेक्स्ट बुक हो गई, तो ये सब ठीक है। पर्यावरण अध्ययन में ये बच्चों के द्वारा ज्ञान की रचना में महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे ए बी सी जो है हमारा वो राइट आंसर हो जाएगा। बच्चों को पर्यावरण अध्ययन सीखने में प्रभावशाली तरीके से जोड़ा जा सकता है। वृत्तांत सुना के, कहानियाँ सुना के, शिक्षक के द्वारा अवधारणाओं की प्रभावशाली व्याख्या करके, या फिर शिक्षक के द्वारा अवधारणाओं का प्रभावशाली प्रदर्शन और व्याख्या करके। तो यहाँ पे देखिए बच्चों को पर्यावरण अध्ययन सीखने में वृत्तांत और जो है कि किस्से कहानियाँ, वृत्तांत और कहानियाँ, किस्से, इनके माध्यम से प्रभावशाली तरीके से जोड़ा जा सकता है। ठीक है, तो केवल ए और बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 79 नंबर क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के द्वारा बच्चों को जानवरों का अवलोकन और उनका चित्र बनाने को प्रेरित करने का उद्देश्य क्या है? बच्चों में सृजनात्मकता का विकास करना, बच्चों में अवलोकन और रचना कौशलों का विकास करना, या फिर बच्चों में सौंदर्यगत संवेदना का विकास करना। कौन सा इसमें ऑप्शन सही होगा? यहाँ पे सभी ऑप्शंस इसमें सही हैं। बच्चों में सृजन सृजनात्मकता का विकास करना भी है, बच्चों में अवलोकन और रचना कौशलों का विकास करना भी है, बच्चों में सौंदर्यगत संवेदना का विकास करना, यानी कि ए और बी। ठीक है, ए बी सी तीन ऑप्शन यहाँ पे सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन में शिल्पकला और चित्रकला को समूह में करके सीखने पर बल दिया जाता है, क्यों? क्योंकि कक्षा की अनुशासनहीनता को रोकने के लिए समूह में सीखना शिक्षकों के लिए एक आसान और बहुत प्रभावशाली युक्ति है। समूह में सीखना सहपाठी द्वारा सीखने को प्रोत्साहित करता है। समूह में सीखना कक्षा में सामाजिक अंतःक्रिया को बेहतर करता है। समूह में सीखना पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यक्रम को समय पर पूरा करने में सहायता करता है। देखिए यहाँ पे समूह में सीखना सहपाठी द्वारा सीखने को प्रोत्साहित करता है, ये भी ऑप्शन सही है। और समूह में सीखना कक्षा में सामाजिक अंतःक्रिया को भी बेहतर करता है। तो यहाँ पे जाएंगे हम बी और सी के साथ, ठीक है, बी और सी ये दोनों ऑप्शन इसके सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन को सीखने का सबसे प्रभावशाली संसाधन है? परिवार के सदस्य, समुदाय के सदस्य, समाचार पत्र या फिर कक्षा, कौन सी चीज़ बेहतर बनाती है? देखिए यहाँ पे आ, परिवार के सदस्य भी सही है, ठीक है, मतलब ऐसे क्वेश्चंस आपको आएंगे तो उसमें बड़ा दिमाग लगेगा, टाइम लगेगा, इसलिए मैं कहता हूँ कि बहुत अच्छे तरीके से और प्रीवियस ईयर को बहुत ध्यान से सॉल्व करिए, बहुत ज़्यादा सॉल्व करिए। देखो सब ए बी सी मतलब इतने ऑप्शन देता है कि दिमाग का दही हो जाता है। पर्यावरण अध्ययन को सीखने का सबसे प्रभावशाली संसाधन परिवार के सदस्य, ये भी सही है, और समुदाय के सदस्य ठीक है, समाचार पत्र भी सही है। तो अब यहाँ पे हमारा A B C, A B C मतलब पर्यावरण अध्ययन को सीखने का सबसे प्रभावशाली संसाधन परिवार के सदस्य हो गए, समुदाय के लोग हो गए, समाचार पत्र वगैरह हो गए, ठीक है, ये एनफ है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 82 नंबर हमारा क्वेश्चन कहता है, निम्नलिखित सीखने के कौन से सिद्धांत का पर्यावरण अध्ययन में अनुसरण होता है? वैश्विक व स्थानीय, अमूर्त से मूर्त, अज्ञात से ज्ञात या फिर ज्ञात से अज्ञात। सो यहाँ पे हमारा ज्ञात से अज्ञात की ओर, ज्ञात से अज्ञात मतलब जो चीज़ हमको पता है उससे चलेंगे और फिर जो चीज़ नहीं पता है उसकी तरफ बढ़ेंगे, धीरे धीरे उसको गेन करेंगे, ठीक है। और पर्यावरण अध्ययन में जो है वो ज्ञात से अज्ञात शिक्षण सूत्र का अनुसरण करना चाहिए। और प्राथमिक स्तर पर कक्षा 1 से 5 तक यह विधि सबसे अधिक लोकप्रिय होती है, सबसे अच्छी मानी जाती है, ठीक है। ज्ञात से अज्ञात की ओर का जो ये जो शिक्षण सूत्र होता है इसको ध्यान में रख करके जो हमारा जो शिक्षण विधि है, जो शिक्षण कार्य है, उसको करने पर विद्यार्थियों की रुचि और जो तन्मयता है वो पाठ में बनी रहती है, जिससे वे अधिक सीख पाते हैं, ठीक है। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन में सीखने का रचनात्मक आकलन का साधन नहीं है? पोर्टफोलियो, क्रम निर्धारण मापनी, वर्णन अभिलेख या फिर वार्षिक उपलब्धि परीक्षण। सो यहाँ पे जो वार्षिक उपलब्धि परीक्षण है यह हमारा पर्यावरण अध्ययन में सीखने का रचनात्मक आकलन का साधन नहीं है, जबकि पोर्टफोलियो भी है, क्रम निर्धारण मापनी भी है, वर्णन अभिलेख भी है, ठीक, ये नहीं है। ठीक है, तो ये यहाँ पे नहीं पूछ रहा है तो ये गलत हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 84 नंबर क्या कहता है, निम्नलिखित में से किसको पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के आकलन से दूर करना चाहिए? बच्चों के उत्तरों को सही या गलत में आंकना, कक्षा वी के ईवीएस पाठ्यपुस्तक में प्रत्येक पाठ के अंत में दिए गए आज हमने क्या सीखा इस पर चर्चा करनी है, आकलन के संकेतकों का उपयोग करना है, या फिर बच्चों के सीखने के गुणात्मक आकलन। सो देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे कि जो बच्चों के उत्तर हैं उनको सही या गलत में आंकना, इस चीज़ को पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के आकलन में दूर करेंगे हम। बच्चों के उत्तरों को सही या गलत में आंकना, ये इसका ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, ये जो है पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के आकलन में दूर करना चाहिए। पर्यावरण अध्ययन में आकलन करते समय बच्चे के उत्तरों को सही या गलत में नहीं आंकना चाहिए, बल्कि उनके उत्तरों में आई जो त्रुटियां हैं, गलतियां हैं, जो मिस्टेक्स हैं या कमियां हैं, उनको पहचान कर उनको उपचारात्मक शिक्षण के माध्यम से दूर करना चाहिए। ठीक है, आशा करता हूँ समझ आया होगा। चलिए फटाफट बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कक्षा 5 की शिक्षक एक क्रियाकलाप का संचालन करती है जिसमें वह कक्षा के बच्चों से फर्श पर चीनी के कुछ दाने डालने को कहती है कि फर्श है इस पर कुछ चीनी के दाने डालो, और उनको चींटियों के आने का इंतजार करने को कहती है कि आप चींटियों के आने का इंतजार करो। बच्चों को इस क्रियाकलाप से अर्थपूर्ण सीखने को मिल सकता है यदि शिक्षक बच्चों को क्रियाकलाप का अवलोकन करने को प्रेरित करती है, बच्चों को अपने अनुभव साझा करने को प्रेरित करती है, बच्चों को क्रियाकलाप का अवलोकन, अनुभव साझा और उस पर चर्चा करने को प्रेरित करती है, बच्चों को क्रियाकलाप से संबंधित प्रश्नों को घर से करने को प्रेरित करती है। देखिए पर्यावरण ईवीएस में क्या होता है कि आप जो सारा कंटेंट पढ़ेंगे वो आपके लिए ठीक रहेगा, लेकिन ऐसे क्वेश्चंस बहुत आते हैं और बहुत कंफ्यूज करते हैं। तो चलिए ठीक है, कोई बात नहीं है, और हम लोग करते रहेंगे कंटिन्यू। अगर आप चाहते हैं तो प्लीज़ मैं ये देखूंगा कि देखिए हमने इसमें पैसा भी लगाया है, मैंने उस पीडीएफ की फ़ोटोकॉपी निकलवाई ताकि आप लोगों के लिए बेहतर कर सकें, ठीक है, समझा सकें। तो अगर आप रिएक्ट करेंगे, बढ़िया लाइक करेंगे, कमेंट्स करेंगे, कहेंगे कि सर हमको और आपकी क्लासेस कंटिन्यू चाहिए, तो करते रहेंगे, ठीक है। हाँ, तो इस क्वेश्चन में देखेंगे क्या कहता है कि बच्चों को जो क्रियाकलाप का जो अवलोकन है, ठीक है, उनको साझा और उस पर चर्चा करने को प्रेरित करती है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा।
ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नीचे दी गई सूची पर विचार कीजिए। कछुआ, घड़ियाल, कौवा, बतख, मछली। इस सूची में से निम्न में से कौन सा दूसरों से भिन्न है? मछली भिन्न है, कौवा, घड़ियाल या फिर कछुआ। तो यहाँ पे सीधी सी बात है भाई, जो कौवा है वो इनसे अलग है। ठीक है, कौन दूसरे से भिन्न है? कौवा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए कालम आ बी और जो है बहुत, देखिए कालम आ ये शहर और राज्य है और ये उनको अत्यधिक पसंद का भोजन है। किसको कौन सा भोजन पसंद है? तो यहाँ पे देखिए हांगकांग किसी भी करी के साथ उबला टैपियोका, क्या ये हांगकांग का है? नहीं, हांगकांग का है पका हुआ सांप। हांगकांग के जो लोग हैं उनको सबसे ज़्यादा पसंद है पका हुआ सांप। दूसरा, केरल के लोगों को क्या पसंद है? केरल जो है, केरल के लोग क्या पसंद करते हैं? वो किसी भी करी के साथ उबला हुआ टैपियोका पसंद करते हैं। ठीक है, कश्मीर के लोग क्या पसंद करते हैं? सरसों के तेल में बनी मछली, सरसों के तेल में बनी मछली। ठीक है, और गोवा के लोग क्या पसंद करते हैं? नारियल के तेल में जो है बनी समुद्र की मछली। ठीक है, तो अब इसको मिलाएंगे हम। देखिए ए, ए का फिफ्थ हो जाएगा, ए का फिफ्थ हो गया, बी का वन हो गया, नहीं ये नहीं है, ए का फिफ्थ हो गया, बी का वन हो गया, सी का सेकंड हो गया और डी का थर्ड हो गया, यानी कि ये राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ फटाफट। नीचे दिए गए पक्षियों की कौन सी प्रजाति झटके से अपनी गर्दन आगे पीछे कर सकती है? कौन सी प्रजाति है भाई? तो यहाँ पे जो है वो मैना हो जाएगी। कौन है? मैना। ठीक है, तो यहाँ पे जो मैना है वो झटके से अपनी गर्दन आगे पीछे करती है। ठीक है, और उल्लू तो अपनी गर्दन पीछे तक घुमा लेता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ फटाफट। क्लास को फिर एंड करते हैं, फिनिश करते हैं। घरों के नीचे, घरों के नीचे दिए गए विवरणों पर विचार कीजिए। राजस्थान में गांव के लोग मिट्टी के घरों जिनकी छतें कंटीली झाड़ियों की होती हैं उसमें रहते हैं, क्या बात सही है? मनाली हिमाचल प्रदेश में घर बांसों के खंभों पर बनाए जाते हैं। लेह में पत्थर के दो मंजिलों घर बनाए जाते हैं। नीचे की मंजिल पर जरूरत का सामान और जानवरों को रखते हैं। इसमें कौन सी बात सही है, कहाँ तक सही है? देखिए यहाँ पे बात जो है ये सही है, ए और सी। ठीक है, राजस्थान में गांव के लोग मिट्टी के घरों जिनकी छतें कटीली झाड़ियों की होती है उसमें रहते हैं और लेह में पत्थर के दो मंजिले घर बनाए जाते हैं। नीचे की मंजिल पर जरूरत का सामान और जानवरों को रखते हैं। ए और सी। ओके, 90 नंबर आज का लास्ट क्वेश्चन है। देखिए, हाथियों के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। चलिए भाई करते हैं विचार। हाथी बहुत कम आराम करते हैं या एक दिन में केवल 2 से 4 घंटे ही सोते हैं। यह एक बड़ा हाथी एक दिन में 200 किलो से अधिक पत्तियां और झाड़ियां खा लेता है। इन्हें पानी और कीचड़ में खेलना बहुत भाता है, इससे इनके शरीर को ठंडक मिलती है। किसी हाथियों के झुंड में सबसे बुजुर्ग हथनी ही सभी फैसले लेती है। सो देखिए, बात तो ये सही है कि जो हाथी है बहुत कम आराम करते हैं या एक दिन में 2 से 4 घंटे ही सोते हैं। ठीक है, इन्हें पानी और कीचड़ में खेलना बहुत पसंद है और किसी हाथी के झुंड में सबसे बुजुर्ग हाथी सबसे फैसले लेती है। तो ए सी डी, ए सी डी, हाँ ठीक है, ये राइट आंसर हो जाएगा A C D. So my dear friends, आपसे बहुत रिक्वेस्ट है कि ये आज के हमारे क्वेश्चंस हो गए। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करके जाइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिए और बताइए कि सर हम और भी क्लासेस चाहते हैं तो मैं कंटिन्यू उसको रखूँगा और आपके लिए और भी कुछ ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करेंगे। तो चलिए ठीक है, बाकी मेरा एक और चैनल है इंग्लिश का, वो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप चाहें तो मुझे वहाँ भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। कमेंट जरूर करके जाइए, बता के जाइए कि सर क्लास कैसा लगा, जरूर बताइए क्लास कैसा लगा और बताइए कि सर हम नेक्स्ट क्लास का वेट कर रहे हैं। Thank you.